तो इस वीडियो में हम Asymptote के क्वेश्चंस करते हैं। Find asymptote of the curve. इस कर्व के लिए हमें Asymptotes फाइंड आउट करनी है। तो Asymptotes फाइंड आउट करनी है मतलब हम पैरेलल एंड ऑब्लिक दोनों दोनों टाइप की Asymptotes फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले सोल्यूशन पैरेलल देख लेते हैं सबसे पहले। तो देखो एक्स की एक्स के एक्स एक्सिस के पैरेलल वाले की बात करते हैं तो उसके लिए हमें एक्स की डिग्री देखनी है हर एक टर्म में। तो इस टर्म में एक्स की डिग्री थ्री है, यहाँ पे टू, यहाँ पे वन, यहाँ पे zero, two, one, zero, zero. तो एक्स की हाईएस्ट डिग्री है थ्री, ठीक है। एक्स क्यूब वाली टर्म ये अकेली है, ठीक है। इसका कोफिशिएंट गुणांक है वन और वन जो है वो ज़ीरो के बराबर नहीं हो सकता, यानी कि एक्स एक्सिस के पैरेलल Asymptote एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। सिमिलरली वाई की हाईएस्ट डिग्री भी थ्री है और ये टर्म है वाई क्यूब वाली, इसमें वाई क्यूब का गुणांक है माइनस का फोर और माइनस का फोर भी ज़ीरो के बराबर नहीं होता, तो वाई एक्सिस के पैरेलल भी Asymptote एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। तो हम कैसे लिखेंगे, since coefficient of x cube equal one, ठीक है, and one is not equals to zero, it implies there does not exist any asymptote parallel to x axis. X cube का गुणांक वन है और वन ज़ीरो नहीं हो सकता, ज़ीरो के बराबर नहीं हो सकता, मतलब एक्स अक्ष के समांतर अनंत स्पर्शी एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। Similarly coefficient of y cube है माइनस का फोर एंड माइनस का फोर भी ज़ीरो के बराबर नहीं होता, it implies there does not exist any asymptote parallel to y axis. Y अक्ष के समांतर भी अनंत स्पर्शी एग्जिस्ट नहीं करती। तो अब हम ऑब्लिक Asymptotes या फिर तिर्यक अनंत स्पर्शी निकालेंगे। तो उसके लिए सबसे पहला स्टेप था हमें कर्व को डिग्री के पदों की घात के डिसेंडिंग ऑर्डर में, घटते क्रम, क्रम में अरेंज करना है। तो इस कर्व को देख के साफ पता चल रहा है इसकी डिग्री थ्री है। डिग्री थ्री वाली टर्म्स कौन कौन सी है, देखो ये डिग्री थ्री वाली टर्म है, ये भी डिग्री थ्री की टर्म है, एक्स की डिग्री टू, वाई की डिग्री वन, तो टोटल टर्म की डिग्री हो गई थ्री। इसकी भी डिग्री थ्री है, इसकी भी डिग्री थ्री है, तो ये डिग्री थ्री वाली टर्म सबसे पहले। तो ये तो अरेंज्ड है कर्व, अगर अरेंज्ड नहीं है तो हमें अरेंज करना है सबसे पहले डिग्री थ्री वाली टर्म, उसके बाद डिग्री टू वाली, उसके बाद डिग्री वन वाली और उसके बाद कांस्टेंट टर्म्स। और अगर फोर डिग्री का कर्व है तो सबसे पहले फोर डिग्री वाली टर्म्स सारी की सारी, फिर थ्री डिग्री वाली, फिर टू, फिर वन, फिर ज़ीरो, ठीक है। अब ये तीनों टर्म्स हैं डिग्री टू वाली, इसके बाद डिग्री वन वाली कोई टर्म नहीं है, यानी कि डिग्री वन वाली टर्म का कोफिशिएंट हो गया ज़ीरो और फिर ये डिग्री ज़ीरो वाली टर्म्स। तो ये कर्व तो हमारा अरेंज्ड है। अगर अरेंज्ड नहीं है तो हम सबसे पहली चीज़ यही करेंगे, कर्व को डिग्री के हिसाब से डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे, टर्म्स की डिग्री के हिसाब से, पदों की घात के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद क्या करना है हमें, put x is equals to one and y is equals to m in terms of degree three, two and one. सभी में पुट करते हैं हम, डिग्री थ्री वाली टर्म्स में भी x बराबर वन और y बराबर m पुट करते हैं, फिर टू डिग्री वाले में भी करते हैं, वन डिग्री वाले में भी करते हैं। जैसे मैंने डेरिवेशन में बताया था ना, फाइव एन एम, फिर five n minus one m, five n minus two m, वो सब कैलकुलेट करेंगे। तो फाइव थ्री एम जो है वो आएगा हमारे पास, क्योंकि अधिकतम घात जो है वो थ्री है, डिग्री थ्री है इस पॉलिनोमियल की। तो फाइव थ्री एम इक्वल, ये जो थ्री डिग्री वाली टर्म्स हैं इनमें x बराबर वन और y बराबर m रखना है। तो क्या बनेगा, when one minus five m plus eight m square minus four m cube, ठीक है। Five two m, two degree वाली टर्म्स में रखेंगे x बराबर वन और y बराबर m, तो ये टू डिग्री वाली टर्म्स हैं, ये बनेगा one minus three m plus two m square, ठीक है। फाइव वन एम मतलब वन डिग्री वाली टर्म्स में रखेंगे, तो वन डिग्री की कोई टर्म ही नहीं है, यानी कि ज़ीरो। और अगर हम फाइव ज़ीरो एम लिखते हैं ज़ीरो डिग्री वाली टर्म्स, तो ज़ीरो डिग्री की टर्म एक ही है, माइनस वन, तो ये आ जाएगा माइनस का वन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, फाइव एन एम को ज़ीरो के बराबर, फाइव थ्री एम है, यहाँ पे एन की वैल्यू थ्री है, ठीक है। Now put phi three m equal zero, तो one minus five m plus eight m square minus four m cube बराबर ज़ीरो, ठीक है। तो ये देखो m में थ्री डिग्री की इक्वेशन है, तो यहाँ से m के तीन रूट आएंगे, तीन मूल आएंगे, थ्री रूट्स आएंगे, ठीक है। तो हमें वो m की तीनों वैल्यूज़ कैलकुलेट करनी है इसको सॉल्व करके। अब इसको सॉल्व करने का जो भी प्रोसीजर आपको आता है आप उससे सॉल्व कर सकते हो। तो जो हमारा सिंपल प्रोसीजर होता है, हम एक वैल्यू तो m इक्वल पुट करके देख लेते हैं कि m की कौन सी वैल्यू के लिए इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है। तो अगर हम m इक्वल वन रखते हैं तो ये एट और ये वन, नाइन हो गया, ये माइनस का फाइव माइनस का फोर माइनस का नाइन हो गया, तो सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। हियर m इक्वल वन अगर हम पुट करते हैं तो one minus five plus eight minus four equal zero, zero equal zero satisfy कर रहे हैं। इसका मतलब m equal one is a रूट ऑफ इक्वेशन, अच्छा equation number one two three मैं यहाँ से डाल देती हूँ, ये वन, ये टू, ये थ्री, ठीक है, और ये सपोज फोर है, इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी नहीं इसलिए मैंने नहीं डाला है। इक्वेशन फोर, तो एक रूट तो आ गया एम बराबर वन, एक वैल्यू तो। अब बाकी की दो वैल्यूज़ निकालने के लिए जो भी तरीका आपको समझ में आता है, एम माइनस वन वाले फैक्टर से डिवाइड करके करते हैं या फिर इसको आप अरेंज करके बना सकते हो लीनियर फैक्टर्स, तो वैसे बना के जैसे भी आपको समझ में आता है वैसे आप कर सकते हैं। तो देखो मैं ऐसे सॉल्व करूँगी इसे, वन जिसके फैक्टर्स हमें करने हैं उस इक्वेशन में एम क्यूब का कोफिशिएंट माइनस फोर, उसके बाद एम स्क्वायर का एट, उसके बाद एम का माइनस फाइव, उसके बाद कांस्टेंट वन, ठीक है। अगर कोई एम की पावर मिसिंग है तो भी हम उसका कोफिशिएंट ज़ीरो यहाँ पे लिखेंगे, मतलब पहले एम क्यूब फिर एम स्क्वायर फिर एम फिर कांस्टेंट। अगर एम की पावर फोर है तो पहले एम की पावर फोर का गुणांक, फिर थ्री का, फिर टू का, फिर वन का और फिर ज़ीरो का। जैसे अगर मान लो यहाँ पे ये वाली टर्म नहीं होती, मिसिंग होती, तो भी हम ज़ीरो लिखते, ठीक है, स्किप नहीं करेंगे, सारी डिग्रीज लिखेंगे। अब हमें करना क्या है, ये मैंने ये वाला रूट लिख लिया जो हमने पुट करके देखा सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं। यहाँ पे डैश, इसको as it is minus four. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है तो यह आया माइनस का फोर, ठीक है, इन दोनों को ऐड कर दो तो प्लस का एट माइनस का फोर प्लस का फोर, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे लिख दो फोर, इनको ऐड करो, कितना आया माइनस वन, ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे लिखो माइनस वन, ऐड करो ज़ीरो, ये हमेशा ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। ये जो डिवीज़न वाला तरीका है ना वही है, थोड़ा अलग तरीके से ईजी वे में है, ठीक है। मैं रिपीट करती हूँ क्या किया हमने, m equal one इसका रूट बन रहा था, हमने वन लिखा। ये हमने क्या लिखे हैं, जिस इक्वेशन के हम रूट फाइंड आउट कर रहे हैं उसमें सबसे हाईएस्ट डिग्री का कोफिशिएंट, फिर डिग्री धीरे धीरे कम करते जाएंगे और कोफिशिएंट लिखते जाएंगे। अगर कोई टर्म मिसिंग है तो उसका कोफिशिएंट ज़ीरो लिख देंगे, ठीक है। सबसे पहले ये minus four as it is लिख दिया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिखना है, फिर इनको ऐड करना है, ये फोर आया, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना है, ऐड करना है, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना है, ऐड करना है, ठीक है। ये हमेशा ज़ीरो आएगा, अगर यहाँ ज़ीरो नहीं आता it means आपने कहीं कोई मिस्टेक की है, ओके। अब पहले डिग्री थ्री का था जो हमारा इक्वेशन था, अब ये डिग्री टू का बनेगा क्योंकि एक फैक्टर तो मिल गया ना हमें एम इक्वल वन, तो अब एक डिग्री कम हो जाएगी, तो ये होगा हमारा एम स्क्वायर का कॉफिशिएंट, फिर ये एम का और ये कांस्टेंट यानी कि एम की पावर ज़ीरो का, ठीक है। पहले ये एम क्यूब का था, एम स्क्वायर का था, एम का था और एम की पावर ज़ीरो का था, ठीक है। मतलब हमारे पास ये आ जाएगा four m square plus four m minus one equal zero.
ठीक है, यहाँ पे माइनस आ गया common, four m square minus four m plus one equal zero. तो ये बन रहा है हमारे पास टू एम माइनस वन का होल स्क्वायर, मतलब एम की वैल्यू आ रही है वन बाई टू दो बार, ये फैक्टर रिपीट हो रहा है ना, तो एम की value one by two one by two दो बार आ रही है। तो हमारे पास एम की टोटल तीन वैल्यूज आ चुकी है, एक तो वन है, वन बाई टू है, वन बाई टू है। ठीक है, एम की ये तीन वैल्यूज आ गई। अब हमें सी की वैल्यूज निकालनी है Asymptotes लिखने के लिए। तो एम इक्वल वन, ये वाली वैल्यू तो रिपीट नहीं हो रही, डिफरेंट है, अलग है, तो इसके लिए एक वैल्यू वाला जो मेथड था वो लगेगा, जिसमें हमने लिखा था ना values of m are real and different, वो वाला। और ये वैल्यू दो बार रिपीट हो रही है, तो यहाँ पे एम की वैल्यू अगर दो वैल्यू सेम होती है वो वाला मेथड लगेगा। ठीक है, तो अब हम पहले एम इक्वल वन के लिए सी कैलकुलेट करते हैं, फिर एम इक्वल हाफ के लिए सी कैलकुलेट करेंगे। For m equal one formula क्या बनेगा, सी बराबर क्या था, minus five n minus one था, एन हमारे यहाँ पे थ्री है, तो ये हो जाएगा five two m upon five three dash m. ठीक है, अब सी इक्वल वैल्यूज रखेंगे फाइव टू एम और फाइव थ्री डैश एम की। तो ये मैंने फाइव थ्री, फाइव टू और फाइव वन वाली वैल्यूज लिख दी है। हमें फाइव टू एम की वैल्यू पुट करनी है, तो माइनस फाइव टू एम है one minus three m plus two m square, upon में हमें लिखना है फाइव थ्री डैश एम। तो हम इसका एक बार डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं। तो वन का डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो हो गया, ये आ गया माइनस का फाइव प्लस का सिक्सटीन एम माइनस का ट्वेल्व एम स्क्वायर। ठीक है, तो माइनस फाइव प्लस का sixteen m minus twelve m square, C equal m बराबर वन पुट कर देते हैं। मैं इस माइनस साइन को एडजस्ट कर रही हूँ, तो minus one plus three minus two, m equal one put कर दिया है, ये बनेगा minus five plus sixteen minus twelve. ठीक है, तो देखो माइनस का थ्री प्लस का थ्री यानी कि ये हो रहा है ज़ीरो, तो सी की वैल्यू आ गई ज़ीरो। तो एक तो Asymptotes जो है उसकी इक्वेशन हो जाएगी y बराबर एम एक्स प्लस सी होता है, m हमारा वन है, c हमारा ज़ीरो है, तो y बराबर x, एक Asymptote m equal one के करस्पॉन्डिंग आ गई। अब हम m equal half के लिए निकालेंगे, for m equal one by two, क्योंकि m equal one by two value repeat हो रही थी इसलिए फॉर्मूला c वाला चेंज होगा। दूसरा फॉर्मूला क्या था, c square by two factorial five n था यहाँ पे, यानी कि थ्री डबल डैश एम, C by one factorial phi two dash m, ठीक है, plus phi one m equal zero. अब हमें यहाँ वैल्यूज पुट करनी है phi three double dash and phi two dash की। तो ये हमारा फाइव थ्री डैश था, तो फाइव थ्री डबल डैश क्या आएगा, sixteen minus twenty four m, और फाइव टू डैश एम क्या आ जाएगा, माइनस का थ्री प्लस का फोर एम, ठीक है। तो मैं ये वैल्यूज़ यहाँ पे रख देती हूँ। तो c square by two, two factorial two ही होता है, और ये है sixteen minus twenty four m, c ये है माइनस का थ्री प्लस का फोर एम, ठीक है, प्लस ये ज़ीरो है इक्वल ज़ीरो। अब एम बराबर हाफ पुट कर देते हैं, तो सी स्क्वायर बाय टू ये क्या आएगा, एम बराबर हाफ रखेंगे तो ये ट्वेल्व हो जाएगा, सी माइनस का थ्री एम बराबर हाफ रखेंगे तो ये टू हो जाएगा इक्वल ज़ीरो, ठीक है। तो ये आ रहा है हमारा सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व जो है फोर होगा, इस टू से कट करेंगे तो टू सी स्क्वायर, ठीक है, माइनस का सी बराबर ज़ीरो, तो सी कॉमन लेके two c minus one equal zero, c की दो वैल्यूज आ रही है, सी बराबर ज़ीरो और सी बराबर वन बाय टू, ठीक है। तो m बराबर तो वन बाई टू है और c की दो वैल्यूज आ रही है, तो Asymptotes क्या बनेंगी, y बराबर एक्स बाई टू एक तो, और दूसरी होगी y बराबर x by two plus one by two. तो m बराबर हाफ के करस्पॉन्डिंग ये दो Asymptotes बन रही है और m बराबर वन के करस्पॉन्डिंग एक एसिम्प्टोट हम ऑलरेडी लिख चुके हैं। अब ये दोनों स्ट्रेट लाइंस पैरेलल है, ऑफकोर्स इन दोनों की स्लोप जो है वो सेम है। M की वैल्यू वन बाई टू थी ना दोनों में, तो जब ढाल जो है रेखा का समान होता है, स्लोप अगर बराबर होता है तो वो पैरेलल होती है लाइंस, ठीक है। तो ये दोनों और y बराबर x, ये तीन इस कर्व के लिए Asymptotes है और तीनों की तीनों ऑब्लिक एसिम्प्टोट है, इस कर्व के लिए पैरेलल एसिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करती। फॉर एग्जाम्पल करते हैं हम find asymptotes of the following curve. इस कर्व के लिए हमें Asymptotes फाइंड आउट करनी है। uh, तो देखो यहाँ पे x प्लस वाई का होल स्क्वायर है, मतलब ये जो है टू डिग्री वाली टर्म्स है, राइट, और x प्लस टू वाई ये वन डिग्री वाली टर्म है, तो इनको वन डिग्री वाले को जब इनसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री डिग्री की टर्म्स हो जाएंगी, राइट। और जब ये टू डिग्री वाली टर्म को इस कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू डिग्री की टर्म्स होंगी। इधर वन डिग्री की टर्म्स है ये दोनों और ये कांस्टेंट है, यानी ये कर्व जो है ये थ्री डिग्री का कर्व है, ठीक है। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले मैं कर्व को अरेंज ही कर देती हूँ। तो देखो x प्लस वाई का होल स्क्वायर, इसको जब x प्लस टू वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री डिग्री वाली टर्म्स होंगी, राइट। और जब हम x प्लस वाई के होल स्क्वायर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू डिग्री वाली टर्म्स होंगी, ओके, और minus x plus nine y ये डिग्री वन वाली टर्म्स है और प्लस टू ये डिग्री ज़ीरो वाली टर्म इक्वल ज़ीरो, ये हमारा कर्व है, ठीक है। इसमें भी देखो पैरेलल Asymptotes नहीं एग्जिस्ट कर रही हैं। कैसे नहीं कर रही देखो, जब इसको इस होल स्क्वायर को ओपन करेंगे हम तो एक्स स्क्वायर आएगा सबसे पहले, और एक्स स्क्वायर को जब इस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स क्यूब बनेगा और वही एक्स की हाईएस्ट डिग्री होगी और उसका कोफिशिएंट वन आ रहा है जो कि ज़ीरो के बराबर नहीं होता। सिमिलरली अगर हम देखें वाई की हाईएस्ट डिग्री क्या बनेगी, तो जब यहाँ पे इसका होल स्क्वायर ओपन करते टाइम वाई स्क्वायर बनेगा, उस वाई स्क्वायर को जब हम टू वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू वाई क्यूब वो वाई की हाईएस्ट डिग्री टर्म बनेगी। तो टू वाई क्यूब है तो वाई क्यूब का कोफिशिएंट टू जो कि अगेन ज़ीरो नहीं होता, इसलिए इसमें पैरेलल Asymptotes एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। तो मैं नहीं मेंशन कर रही हूँ, एक्सप्लेन तो मैंने कर ही दिया, पैरेलल एसिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करती। तो अब हम ऑब्लिक Asymptotes निकालते हैं। तो ऑब्लिक निकालने के लिए सबसे पहले हम कर्व को अरेंज करते हैं, जो हमने ऑलरेडी कर लिया। ये थ्री डिग्री वाली टर्म्स, ये टू डिग्री वाली टर्म्स, ये वन डिग्री वाली और ये कांस्टेंट। इसके बाद क्या करते हैं हम, put x equal one and y equal m in terms of degree three two one and zero, ठीक है। सब में हम x equal one और y equal m put करेंगे तो हमारा फाइव थ्री एम जो है वो आएगा, ये थ्री डिग्री वाली टर्म्स में रखेंगे तो वन प्लस एम का whole square one plus two m, right. Five two m, two degree वाली टर्म्स ये है, इनमें रखेंगे तो टू वन प्लस एम का whole square, five one m, ये वन डिग्री वाली टर्म्स है तो ये हो जाएगा माइनस का वन माइनस का नाइन एम, ओके, और फाइव ज़ीरो एम ये है प्लस का टू, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एम की वैल्यू कैलकुलेट करनी है और वो कैसे करते हैं हम, फाइव थ्री एम को ज़ीरो के बराबर करके, तो हम फाइव थ्री एम को रखेंगे ज़ीरो के बराबर, तो ये आ रहा है हमारे पास one plus m whole square one plus two m बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से एम की वैल्यू देखो, ये वाला फैक्टर पावर टू है तो रिपीट हो रहा है, यानी कि यहाँ से एम की वैल्यू माइनस वन आएगी, वो दो बार आ रही है, और यहाँ से आ रही है माइनस का हाफ, तो ये एम की तीन वैल्यूज आ गई। तो ये वाली वैल्यू तो सिंगल वैल्यू है, इसलिए इसके लिए रियल एंड डिफरेंट वाला फॉर्मूला लगेगा। ये वाली वैल्यू रिपीट हो रही है तो टू सेम वैल्यूज वाला फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। तो वो फॉर्मूलाज लगाने के लिए हमें Phi three dash phi three double dash और फाइव टू डैश कैलकुलेट करना है। तो हम ये डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करके और फिर सी कैलकुलेट करते हैं। तो ये फाइव थ्री है, फाइव थ्री डैश निकालते हैं। तो ऐसा करते हैं हम you into we rule से कर लेते हैं। तो इसका डिफ्रेंशिएशन होगा two one plus m one plus two m as it is plus इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा टू वन प्लस एम का whole square as it is ठीक है? हमें फाइव थ्री डबल डैश भी चाहिए ही होगा क्योंकि एम की दो वैल्यू सेम आ रही है तो उसमें डबल डैश भी चाहिए होगा तो इसको एक और बार डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो अगेन मैं इसमें you into we rule ही लगा रही हूँ तो टू इसका डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा वन प्लस टू एम जब इसका करेंगे तो टू आएगा तो फोर वन प्लस एम और इसका आ जाएगा फोर वन प्लस एम यानी ये हमारे पास आ रहा है two one plus two m और एट वन प्लस एम ठीक है? और फाइव टू डैश भी चाहिए होगा तो ये आ रहा है four one plus m okay अब हम सी कैलकुलेट करते हैं। तो at m is equals to जो डिफरेंट वैल्यू थी वो थी माइनस का वन बाय टू उसके लिए सी कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए सी का फॉर्मूला क्या होगा? Minus phi two m upon phi three dash m तो c equal phi two m है हमारा टू वन प्लस एम का होल स्क्वायर और फाइव थ्री डैश एम ये वाला है two one plus m one plus two m plus two one plus m का होल स्क्वायर ठीक है? या हमें m equal minus half put करना है तो देखो जैसे ही m equal minus half put करेंगे, ये वाला टर्म ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे माइनस हाफ़ रखते ही वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा तो ये वाला फैक्टर जो है ये तो हो जाएगा ज़ीरो। यहाँ पे हम एम की जगह माइनस हाफ़ माइनस हाफ़ रख देते हैं, ठीक है? तो minus two one minus half का whole square upon two one minus half का होल स्क्वायर, राइट? तो ये आपस में कैंसिल हो रहे हैं तो सी की वैल्यू आ रही है माइनस का वन, ठीक है? तो Asymptotes क्या बनेगी? Y बराबर एम एक्स प्लस सी होता है ना तो m हमारा था माइनस का हाफ़ तो माइनस का एक्स बाई टू माइनस का वन। टू एलसीएम ले लेते हैं तो ये बन रहा है देखो x plus two y plus two बराबर ज़ीरो, एक Asymptotes. अब हम m equal one के लिए निकालते हैं, सॉरी माइनस वन के लिए। अब ये वाला जो रूट है ये रिपीट हो रहा था, m equal minus one value दो बार आ रही थी, तो हमारा फॉर्मूला होगा c square by two factorial phi three double dash m c by one factorial phi two dash m phi one m equal zero. ठीक है, ये वैल्यूज रखते हैं तो phi three double dash c square by two, ये है हमारा two one plus two m eight one plus m. ठीक है, सी फाइव टू डैश जो है वो है फोर वन प्लस एम और फाइव वन एम जो है वो था माइनस का वन माइनस का नाइन एम इक्वल ज़ीरो। ठीक है, अब हमें सिंप्लीफाई करना है, साथ ही हम m बराबर माइनस वन पुट कर देते हैं। देखो जैसे m बराबर माइनस वन पुट करेंगे ये वाला फैक्टर ज़ीरो और ये वाला फैक्टर भी ज़ीरो और बाकी जो रिमेनिंग जगह है वहाँ पे हम m बराबर माइनस वन पुट कर देते हैं। इस टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये ज़ीरो हो गया इसलिए। ठीक है, तो सी स्क्वायर के साथ ये आएगा वन माइनस टू, ये वाला तो ज़ीरो हो जाएगा, ये माइनस का वन और माइनस का नाइन एम है तो ये हो जाएगा प्लस का नाइन इक्वल ज़ीरो। ठीक है, तो ये हमारे पास आ रहा है माइनस का सी स्क्वायर प्लस का एट इक्वल ज़ीरो, तो सी स्क्वायर इक्वल एट आ रहा है, यानी कि सी की वैल्यू आ रही है plus minus two root two. तो सी की दो वैल्यूज आ रही है, एक तो प्लस टू रूट टू, एक माइनस टू रूट टू। तो Asymptotes क्या बनेंगी, y बराबर m हमारा है माइनस वन तो minus x plus two root two और दूसरी आएगी minus x minus two root two. ठीक है, तो दो Asymptotes ये और एक ये वाली Asymptotes. तो ये Asymptotes पे बेस्ड क्वेश्चंस। अब और अलग तरीके से Asymptotes निकाल निकालने और भी तरीके हैं अब Asymptotes निकालने के, तो अगले वीडियोस में हम उन तरीकों पे बात करेंगे। यहाँ तक कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.